हेलो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे a play by William Congreve thewayoftheworld। बहुत अच्छे से करेंगे, डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं thewayoftheworld by William Congreve। ये प्ले लिखा गया है 1698 से लेकर 1700 तक और ये लंदन में लिखा गया है और मार्च 1700 में इसको पब्लिश करवाया गया है। इसकी सेटिंग लंदन में रखी गई है और ये एक कॉमेडी प्ले है और इसका लिटरेरी पीरियड का, अ, क्या है, रेस्टोरेशन पीरियड है और ये 5 एक्ट का एक प्ले है। तो ये इस प्ले की बैकग्राउंड में थोड़ी सी ये बता देती हूँ, विलियम कॉनग्रेव ने इस प्ले में क्या दिखाने की कोशिश की है। उन्होंने इस प्ले में ये दिखाने की कोशिश की है कि कैसे रेस्टोरेशन पीरियड के जो ह्यूमन बीइंग है, लोग हैं, वो कैसे हैं, उनकी, उनको रिप्रेजेंट करने की कोशिश की है वेरी कॉमेडिकल मैनर में। यानी कि जैसे उस, उस पीरियड में कैसा था भी, वो जिसके पास ज़्यादा पैसा है उसके साथ ही शादी करना चाहते हैं लोग, इस टाइप का ये सब कुछ दिखाने की कोशिश की है। कितने लोग चालाक हैं, ये सब कुछ दिखाने की कोशिश की है। अ, गलत अफेयर हैं, शादीशुदा होने के बाद भी अफेयर हैं, ये सब कुछ दिखाने की इस प्ले में कोशिश की है विलियम कॉनग्रेव ने। तो शुरू करते हैं आज का हमारा प्ले thewayoftheworld। तो क्या होता है, सबसे पहले देखते हैं मिराबेल। मिराबेल एक लड़का होता है जो मतलब वो बहुत यानी कि रिलेशन रखता है, बहुत अफेयर्स होते हैं उस लड़के के। तो ये बहुत ही कभी इसके साथ कभी उसके साथ, ये इस टाइप का लड़का होता है। और ये एक लड़की होती है जिसका नाम होता है एराबेला। एराबेला की शादी हो चुकी थी लैंग्वेज नाम के एक बंदे से और उसकी डेथ हो गई है और यानी कि अब वो विडो है। और एराबेला के रिलेशन भी अफेयर भी है अब मिराबेला के साथ। मिराबेल का रिलेशन है एराबेला के साथ क्योंकि अब वो विडो है। तो क्या है जी, वो मिराबेल चाहता है कि वो कहीं उसके बच्चे की माँ ना बन जाए एराबेला, इसीलिए वो उसकी शादी करवा देता है इराबेला, एराबेला की फिनॉल नाम के एक बंदे से, जाने के फिनॉल एराबेला का हस्बैंड है, सेकंड हस्बैंड है। और मिराबेल उसका वी कैन से उसका बॉयफ्रेंड था एराबेला। और ये अब मिराबेल है, मिराबेल अब शादी करना चाहता है और अब एराबेला की तो उसने शादी करवा दी, अब मिराबेला चाहता है शादी करना मेलामेंट नाम की एक लड़की से। मेलामेंट कौन है? मेलामेंट जो एराबेला है उसी की कज़न है और ये मेलामेंट रहती है लेडी विशफोर्ट के साथ। लेडी विशफोर्ट एराबेला की मदर है और लेडी विशफोर्ट की मंजूरी चाहिए अगर मेरा बिल इसके साथ, मेलामिंट के साथ शादी करना चाहता है। क्यों मंजूरी चाहिए भाई? क्यों? क्योंकि इसके पास प्रॉपर्टी है ना, इसकी प्रॉपर्टी है, इसीलिए उसको ये इसकी मंजूरी चाहिए। मगर तो क्या है जी, विशफोर्ट जो होती है लेडी विशफोर्ट को तो ऐसा वो क्या है जी, उसकी चापलूसी करने लग जाता है मेरा बिल के ये मंजूरी दे दे तो मेरी मेलामिंट के साथ शादी हो जाएगी, है ना। तो लेडी को तो लेडी विशफोर्ट को तो ऐसा लगता है ये तो मेरे को ही प्यार करता है मेरा मेरा बिल। मगर उसकी एक फ्रेंड होती है लेडी विशफोर्ट की जिसका नाम होता है मिसिज मारवुड। ये बताती है कि ये जो तेरे आगे पीछे लड़का घूम रहा है ना, वो इसीलिए घूम रहा है क्योंकि वो मेलामिंट से शादी करना चाहता है। तो इसी बात पे लेडी विशफोर्ट बहुत गुस्सा हो जाती है और वो बोलती है मैं इस लड़के को कभी भी मतलब एग्रीमेंट नहीं दूंगी, कभी भी उसको ये मंजूरी नहीं दूंगी कि वो मेरा बिल और मेलामिंट दोनों शादी करें। तो क्योंकि ये उसको तो ऐसे था ना वो मेरे को प्यार करता है, मेरे को पसंद करता है मेरा बिल, तो ये बताती है। तो उधर हम देखते हैं जो फिन जो फिनॉल है उसके भी अफेयर शुरू हो जाते हैं। किसके साथ? फिनॉल जानते हैं कौन है? फिनॉल है एराबेला का हस्बैंड। उस वो भी अफेयर शुरू हो जाते हैं उसके मिसिज मारवुड। मिसिज मारवुड कौन है? जो एराबेला की मदर है, उसकी फ्रेंड है। तो मेराबेला को इसके इनके अफेयर के बारे में तो पता चल जाता है और इन दोनों के अफेयर के बारे में मेराबेल को पता चल जाता है। तो अब ये दोनों चाहते हैं मेराबेल को बर्बाद करना। तो मेराबेल क्या है जी, उधर मेराबेल क्या है जी, वो प्रपोज करता है मेलामिंट को, तो वो एक्सेप्ट भी कर देती है। मगर जो फिनॉल है वो बहुत ऐसा कोशिश करता है कि वो इसकी शादी इसके साथ ना हो, वो एक्सेप्ट ना करे, मगर फिर उसकी कुछ नहीं चलती। मगर मेला मेलामिंट वो एक्सेप्ट कर लेती है उसका प्रपोजल। तो फिनॉल का तो कोई मतलब उसका तो कुछ बना ही नहीं, यानी कि उसका प्लान जो था अभी इसका दोनों का मेल ना हो। और फिनॉल भी है जो अब ना उसने ब्लैक ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया है लेडी विशफोर्ट को। लेडी विशफोर्ट को उसने क्यों ब्लैकमेल करना शुरू किया और कैसे? और वो उसको बोलता है फिनॉल अगर तेरा जितनी भी प्रॉपर्टी है वो मेरे नाम कर दे, एराबेला की और मेलामिंट की, तीनों की जो तुम्हारी प्रॉपर्टी है वो मेरे को चाहिए। फिनॉल ये बोलता है लेडी विशफोर्ट को, अगर तू ये ऐसा नहीं करेगी तो मैं तेरी सारी सोसाइटी में बदनामी कर दूंगा। कैसे बदनामी करूंगा? ये बता कर के जो तेरी बेटी है एराबेला उसका शादी यानी कि मेरे से पहले मिराबेल के साथ फ़िज़िकल अफेयर थे, यानी कि वो ऐसी थी, यानी कि मैं सारा आ, आपका बदनाम कर दूँगा। तो ये बहुत लेडी विशफोर्ट दुखी हो जाती है, भी करूँ तो क्या करूँ, तो मेरी बदनामी हो जाएगी। तो लेडी विशफोर्ट बहुत गुस्सा मतलब सोच में होती है। तो वहीं पे आते हैं मिराबेल। मिराबेल आता है तो वो बोलता है मैं तेरी हेल्प करूँगा, मैं आपको इस सिचुएशन से निकाल निकालूँगा। तो विशफोर्ट भी बोलती है अगर तू मेरे को इस सिचुएशन से निकाल दे तो मैं तेरे को यानी कि मेलामिंट के साथ शादी करने के लिए अप्रूवल दे दूँगी। तो होता क्या है, तो उसने दो प्लान बनाए हैं। तो उसका फर्स्ट प्लान क्या है जी, मिराबेल उसका फिनॉल का और मिसिज मैरवुड का अफेयर है वो सबको बता देता है। मगर उसको ये ठीक सा नहीं लगा लेडी विशफोर्ट को कि ये इससे तो क्या होगा, इस इसके बताने से क्या होगा। और सेकंड पता उसने इसका क्या प्लान था, उसने क्या किया, फिनॉल फिनॉल को ये बताया मिराबेल ने कि जो तेरी वाइफ है एराबेला, उसने जो सारी प्रॉपर्टी है वो उसने मिराबेल जाने के मेरे नाम कर दी है। वो उसने ऐसा इसलिए किया है क्योंकि उसको एराबेल को तेरे ऊपर बिल्कुल भी विश्वास नहीं था, इसलिए उसने सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम कर दी है। तो अब तो वो फिनॉल भी फंस गया है। अब तो तो एंड अब एंडिंग आ गई है इस प्ले की। तो एंडिंग में होता क्या है, तो वो सब कुछ ठीक हो जाता है, फिनॉल को अपने गलती का एहसास होता है और मे मिराबेल एंड मेलामिंट दोनों शादी कर लेते हैं। जो लेडी विशफोर्ट भी बहुत खुश होती है और जो मिराबेल है जो उसको सारी प्रॉपर्टी थी वो सारी वापिस दे देता है एराबेल बेला को। और वो एराबेला को ये भी बोलता है अब जो ये जो प्रॉपर्टी है तो ये प्रॉपर्टी तो अपने पास रखेगी और इसी प्रॉपर्टी के कारण ही, इसी प्रॉपर्टी के साथ ही तो वो अपने जो हस्बैंड है उसको कंट्रोल करके रख सकती है। तो ये प्रॉपर्टी ये काम करेगी तेरे लिए। This is the ending of the play. तो ये हैं करेक्टर्स, अगर आप ध्यान, क्योंकि करेक्टर्स भी पूछे जा सकते हैं अगर हम कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो करेक्टर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये सारे करेक्टर्स हैं, उसके बारे में हमने के बात की ही है। उसमें एक करेक्टर है फोइबल, ये एक मेड सर्वेंट होती है। तो मेड सर्वेंट ये एराबेला जानी इसके लेडी विशफोर्ट के घर में होती है और इस की शादी होती है जो मिराबेला का जो सर्वेंट है उसके साथ इसकी शादी होती है। ये मेन करेक्टर है जिसको आपको अच्छे से पता होना चाहिए। I hope आपको सारा अच्छे से समझ में आया होगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching, keep on learning and keep on watching. God bless you all.